हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे, सुप्रभात। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह, सुबह सुबह की पावन वेला और आपके एस्ट्रो फ्रेंड का साथ। आज जानकारी एक ऐसे विषय की हम देने जा रहे हैं जिसके बारे में हर कोई जानना चाहता है, समझना चाहता है। किसी भी प्रकार की अनहोनी से पहले प्रकृति किस प्रकार के संकेत देती है, ये संकेतों की जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे। ये आपको आगाह करने के लिए प्रकृति देती है। ऋषि महात्माओं का शोध था, थोड़ा बहुत हम आपका भी शोध हो जाता है, जिसमें आंखों का स्फुरण है, आंखों का फड़कना, शरीर के अन्य अंगों का स्फुरण है, फड़कना है, ये संकेत है। हमारे दादा परदादा की कितने पीढ़ियों पहले से ये संकेत शकुन अपशकुन के रूप में माने जाते हैं, लिए जाते हैं और कहीं ना कहीं सही भी होते हैं। इसका एक अलग पक्ष भी होता है कि कुछ लोग कहते हैं कि मानोगे तो हो भी सकता है, नहीं मानोगे तो खैर वो एक अलग पार्ट है। आज ऐसे ही कुछ संकेतों का एक पुलिंदा हम आपको देने जा रहे हैं जो आपको ना केवल आगाह करेगा बल्कि तमाम प्रकार की अनहोनियों से बचने में मदद भी करेगा। थोड़ा इंतजार, बात करेंगे, ये सारी जानकारी देंगे ब्रह्मास्त्र में। थोड़ी सी जानकारी कल्चर वैली के विषय में बता देते हैं कि अगर आप कल्चर वैली अपने शहर में, अपने पड़ोस में आरंभ करने के लिए इच्छुक हैं तो उसके लिए फ्रेंचाइजी मीट हम एक करने जा रहे हैं आगामी 6 जनवरी 2019 दिन रविवार को Ghaziabad world square mall Mohan Nagar में। 6 जनवरी को सुबह 11 बजे से मीट रहेगा। अपना अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। मैं सबसे आग्रह करूंगा जो हृदय से चाहता है कि फ्रेंचाइजी लेकर के आप हमारे इस असीमित आमदनी और असीमित तृप्ति की दिशा में कदम बढ़ाए, तो आपसे आग्रह है कि आप ज़रूर इस मीट में, इस समिट में, इस सेमिनार में हिस्सा लें और समझें हमारे विज़न को, समझें हमारी सोच को और समझें इसकी व्यापकता को। आइए बात कर लेते हैं आज के पंचांग की। मार्गशीर्ष मास शुक्ल पक्ष प्रतिपदा, चंद्रमा आज धनु राशि में, नक्षत्र रहेगा मूल, मूल नक्षत्र का स्वामी केतु होता है, तो अर्थात आज के पूरे दिन की महादशा के स्वामी केतु होंगे। आज जिनका जिनका केतु की दशा अंतर्दशा होगी उसके लिए एक अलग तरह का फल प्राप्त होने जा रहा है।
योग आज का शूल रहेगा, तदनुसार दिनांक 8 दिसंबर दिन शनिवार, शनिवार को राहु काल का समय सुबह नौ बजकर तीस मिनट से दस बजे तक। राहु काल में किसी भी प्रकार के शुभ काम नहीं किए जाते, अवॉइड किए जाते हैं। गुलिक काल का समय सुबह छः बजे से लेकर के सात बजकर तीस मिनट तक। गुलिक काल में कोई भी नया और शुभ काम किया जा सकता है, काम आपके बन जाते हैं। अगर आपकी राशि mesh है तो आज के दिन को आप खुशी खुशी बिता सकते हैं। चंद्रमा का प्रभाव आपके नवमस्थ होने के कारण, त्रिकोण में होने के कारण आज कई प्रकार की खुशियां आपको प्राप्त होंगी। पिता के साथ रिश्ता आपका काफ़ी मधुर होगा और मां के स्वास्थ्य पर चला रहा खर्च खत्म हो जाएगा। धन की स्थिति आज प्रगाढ़ होगी। कोई पुराना पेंडिंग पड़ा काम आपका बन जाएगा। क्या विशेष करना चाहिए आज mesh वालों को? आज के दिन थोड़ी सी धनिया लेकर कहीं किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। और क्या नहीं करना है, अपना वाहन उधार नहीं देना है। लाल रंग शुभ, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य। वृषभ राशि, थोड़ा उलझे उलझे से रहेंगे। कुछ काम आपका पेंडिंग हो सकता है, रुक सकता है। कुछ प्रशासनिक उलझने भी परेशान करेंगी। धन की स्थिति फिर भी सो सो रहेगी। आज परिवार में मांगलिक कार्य होगा, शादी की बात फाइनल हो सकती है। क्या विशेष करना चाहिए वृषभ वालों को? आज किसी बच्चे को कुछ कॉपी किताब दे दीजिएगा। और क्या नहीं करना है, अगर आपकी राशि वृषभ है तो आप अपना काम दूसरों को मत दीजिएगा। नीला रंग शुभ, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। mithun राशि, थोड़ा बड़बोलापन दिखा सकते हैं, कोई आपसे रूठ सकता है आज, लेकिन नई नौकरी की सौगात प्राप्त हो सकती है। परिवार संग घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। आज मन आपका प्रसन्न भी रहेगा। नए वाहन की प्राप्ति के संकेत भी हैं। क्या विशेष करना चाहिए? अगर आप mithun राशि के हैं तो किसी को खाना खिला दीजिए। क्या नहीं करना है, आज जरूरत से ज़्यादा ना घूमिएगा। बादामी रंग शुभ, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। kark राशि, बहुत अच्छा दिन जाएगा आपका। मित्रों के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। माता पिता के साथ अच्छा वक्त बिता सकते हैं। कोई नया कार्य कर सकते हैं। धार्मिक यात्राओं में भी आज लगने का समय आ गया है। आज के दिन को आप फुल एंजॉय करने वाले हैं। आपकी राशि kark है तो आज क्या विशेष करना चाहिए? आज थोड़ी देर के लिए अपने माता पिता के साथ वक्त बिताना चाहिए या ईश्वर का ध्यान करना चाहिए। और क्या नहीं करना है, अगर आप kark राशि के हैं तो आज इधर की उधर न करिएगा, ठीक। गुलाबी रंग शुभ, साठ प्रतिशत का भाग्य है। singh राशि, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, संतान पर गर्व होगा, धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। पैतृक संपदा के विवाद से मुक्ति की संभावनाएं हैं। कोई बड़ा पुराना पेंडिंग पड़ा काम आज पूरा हो जाएगा। आज अपनों के साथ मुलाकात की भी संभावना बन रही है। थोड़ा सा मन शाम के समय पर अकेला फील होगा, लेकिन फिर भी समझा ले जाएंगे। singh राशि वालों के लिए क्या विशेष करना है आज?
आज हनुमत शरण में रहना है। क्या नहीं करना है आज? आज अपने मन की व्यथा किसी से नहीं बांटना है। पीला रंग शुभ, बावन प्रतिशत का भाग्य है। kanya राशि, दो राहे पर रहेंगे, सही निर्णय में कोई मित्र मदद कर देगा। आज शादी की बात फाइनल हो सकती है। पति पत्नी का विवाद समाप्त हो सकता है। ससुराल से रिश्ता मधुर हो सकता है। वाहन आज स्वयं न चलाएं तो बेहतर है। क्या विशेष करना चाहिए? आज के दिन गायत्री उपासना जरूर कर लीजिएगा। लाल रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य है। tula राशि, नया कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है। घर में नए मेहमान का आगमन हो सकता है। नई नौकरी के लिए प्रयास आज मत करें, सफलता नहीं मिलेगी। आज थोड़ा सा वाणी पर संयम रखना है, कुछ विवाद को आप जन्म दे सकते हैं। क्या विशेष आपको करना चाहिए tula वालों को? आज नया कॉन्ट्रैक्ट जरूर पकड़ लीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज बहुत चंचलता नहीं दिखाना है। ब्राउन कलर शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। vrishchik राशि, कोई रुका हुआ काम आपका आज चल निकलेगा। आज दोस्तों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे। अगर आपकी राशि vrishchik है तो आज विदेश से शुभ संदेश प्राप्त होगा या विदेश जाने की इच्छुक लोगों को विदेश जाने का अवसर मिलेगा। आज बड़े प्रोजेक्ट पे वर्क किया जा सकता है। आज के दिन पति पत्नी के बीच चला रहा विवाद खत्म होने में बुजुर्गों का हस्तक्षेप काम करेगा। संतान को लेकर के मतभेद दूर होगा। क्या विशेष करें vrishchik वाले? आज गुड़ का दान कर दें। और क्या नहीं करना है? आज बाहर का भोजन नहीं करना है। स्लेटी रंग शुभ, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, क्रोध बहुत आएगा आज, कंट्रोल करिएगा। कोई दोस्त रूठ सकता है। किसी महिला मित्र से धोखा की संभावना है। धन खर्च अनायास बढ़ेगा, जैसे कोई उधार लेने आ सकता है। आपका पैसा फंस सकता है। आज बड़े निवेश की आवश्यकता नहीं है। आज रिस्क नहीं लिया जा सकता। थोड़ा सा रास्ता चलते हुए भी चोट चपेट से बचने की, सावधान रहने की अनिवार्यता और आवश्यकता पर मैं बल दे रहा हूं। आज राजनीति से जुड़े लोगों को विशेष लाभ मिलेगा। क्या खास करें आज धनु राशि वाले? शांत रहें आज। क्या नहीं करना है? दूसरों पर अनावश्यक क्रोध नहीं करना है। हरा रंग शुभ, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, माता पिता के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। संपत्ति आज क्रय विक्रय हो सकती है। नौकरी की संभावना भी आज प्रबल हो रही है। कोई पुराना मित्र आज आपकी मदद को आगे आएगा। आज मकर राशि वालों को क्या करना चाहिए? स्वयं के साथ कोई कंप्रोमाइज नहीं करना है। क्या नहीं करना है आज आपको? आज अपना काम दूसरों को नहीं करने देना है। सफेद रंग शुभ, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, आज किसी के साथ विवाद की स्थिति अगर बने तो थोड़ा सा संभाल लीजिएगा। आज व्यापार बढ़िया करेगा। आज व्यापार के साझे में आ रही समस्या दूर हो जाएगी। क्या विशेष करें कुंभ राशि वाले? आज शिक्षा में मन लगाएं और अपने काम पर ध्यान दें। जो विद्यार्थी हैं कुंभ के वो शिक्षा, और जो व्यापारी और कामकाजी हैं वो अपने कामकाज पे। मतलब क्या नहीं करना है, दूसरों के काम में अड़चन नहीं पैदा करना है। क्या विशेष रंग साथ देगा, स्क्रीन पर देखिए, आसमानी रंग शुभ है, 60% का भाग्य आपके साथ है। अंतिम राशि meen. meen राशि वालों को आज क्रोध की अधिकता सता सकती है। घर परिवार में कुछ तनाव का वातावरण हो सकता है। आज मीडिया से जुड़े लोगों के लिए विशेष दिक्कत पैदा हो सकती है। बॉस के साथ तू तू मैं मैं खटपट की संभावना बन रही है। meen राशि वालों को, कला क्षेत्र के लोगों को आज बड़ा पुरस्कार मिल सकता है। क्या विशेष करना चाहिए meen वालों को? आज किसी बच्चे की शिक्षा में मदद कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है, दूसरों के घर का भोजन आज नहीं करना है। ग्रे कलर शुभ है, 56% का भाग्य आपके साथ है। तो आज बताएंगे प्रकृति क्या संकेत देती है किसी भी प्रकार की अनहोनी से पहले। बेहद रोचक जानकारी होगी, जरूर देखिएगा, थोड़ा इंतजार करके। लेकिन पहले आज का भाग्याक्षर mesh, खा अक्षर वृषभ, बा mithun, या अक्षर kark, जा singh, घा अक्षर kanya, छ tula छोटा, ऊ अक्षर vrishchik, रा dhanu, पा अक्षर makar, बा कुंभ, शा अक्षर meen, ता। तकलीफ नहीं होगा। इस अक्षर को 24 घंटे के लिए सादे चौकोर कागज पे लिख के रखना है और मगन हो जाना है। आज की सक्सेस की मीठी मीठी सी दाहिने हाथ की छोटी अंगुली में थोड़ी सी चीनी लगाकर चाट लीजिए, खा लीजिए और फिर अपने घर से प्रस्थान करिए। पी पानी उनी मत पीजिएगा, इसके बाद मीठा मीठा रहने दीजिएगा मुख के स्वाद को। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे और बता ही देते हैं वो खास रहस्यों का उद्घाटन करके कि प्रकृति अनहोनी के पहले क्या संकेत देती है। आज का ब्रह्मास्त्र। बहुत स्वागत है आपका, देख रहे हैं आप ज्योतिष दिशा स्पेशल, मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. ब्रह्मास्त्र में आज हम बताने जा रहे हैं कि प्रकृति किस तरह के संकेत देती है अनहोनी से पहले। तो सबसे पहले हमने इस पर एक वीडियो बनाया था, आपको अगर ब्लैक कलर अचानक बहुत ज़्यादा पसंद आने लग जाए, अचानक, इस शब्द पे ध्यान दीजिएगा, बचपन से पसंद है is another part, बचपन से सफ़ेद पसंद था, अचानक काला पसंद आने लग जाए, कुछ तो काला है।
मंगलवार को या शनिवार को कुछ लॉस होता हो, आर्थिक, शारीरिक, गाड़ी में कुछ नुकसान हो गया, बच्चे ने ज्योमेट्री बॉक्स खो दिया, टिफिन छूट गया, घड़ी टूट गई, any kind of loss specially on Tuesday और सैटरडे, दैट मीन्स कुछ तो गड़बड़ है। मंगल या शनि, मंगल और शनि को ब्लीडिंग हो चोट के साथ, अचानक से टंग क्लीनर हाथ में चुभ गया, ब्लड निकल आया, दिन मंगलवार था। रेजर हल्का सा लग गया, दिन शनिवार था। मंगल और शनि, ब्लड जरूर निकलता हो, गड़बड़ है। मंगल और शनिवार को संयोग ऐसा बने कि खाना न मिले या मिले टिफिन साथ में लेकिन खाने का मौका ना मिले या बहुत लेट आवर्स में मिले, दिन रात दोनों का, चाहे दिन का भोजन या रात का भोजन। जनरली बारह एक तक मिल जाता है, खा लेते हैं, लेकिन मंगल शनि आते ही पता नहीं क्या होता है कि पाँच छः बज जाता है, कुछ समथिंग इज रॉन्ग। एकदम अचानक मन उचट जाए, उचाट हो जाए, बेकार है, कुछ नहीं, सब बेकार है। संकेत, गंदा रहने का मन करे या सफाई से मन चुराए, एक ही बात है। ये रेगुलर होने लग जाए अचानक। पहले रोज आप पाँच बजे छः बजे नहा लेते थे, अब मन नहीं कहता है। नशे की या भोजन की खुराक बढ़ जाए। ये सारे संकेत ऐसे संकेत हैं कि आप किसी बड़ी समस्या से दो दो हाथ करने वाले हैं। आगाह करती है प्रकृति की आप सावधान हो जाइए। धर्म, कर्म, पूजा पाठ, बड़ों का सम्मान आदि में रुचि बढ़ा दीजिए। तो क्या ये होनी जो नहीं होनी चाहिए ये रुक सकती है? जी नहीं, रुकेगी फिर भी नहीं, बस उसकी इंटेंसिटी कम हो जाएगी। Thank you so much. Culture Valley meet on sixth of January 2019 in World Square Mall, Mohan Nagar, Ghaziabad. Kindly do confirm with your sweet voice. मतलब कॉल करके बता दीजिए ये हम आ रहे हैं। Thank you so much, take care, Shri Radhe. और मुंबई, पूना और गुवाहाटी, तीन जगह का अपॉइंटमेंट धुआंधार चल रहा है। नमस्कार।
हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।